हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग आइडियाज़ लेकर के आई हूँ। तो इसके लिए मैंने एक राइस बैग लिया है, नीचे से मैंने कट कर दिया, फिर लंबाई में यहाँ से डबल फोल्ड में ही मैंने बाईस इंच की लंबाई से मैंने इसको कट कर लिया है। और उसके बाद इसको साइड से कट करके हम ओपन कर लेंगे। और इसकी लंबाई भी मैं आपको मेज़र करके बताती हूँ, चौड़ाई सॉरी चौड़ाई इसकी अठारह इंच है और लंबाई इसकी बाईस इंच है। तो दो पीस मैंने कट करके ले लिए हैं इस साइज़ से। और फिर देखिए हमको सेम साइज़ के आ, सेम साइज़ का दो पीस कपड़े के निकालने हैं कट करके। तो कोई भी कपड़ा ले लेना, आप पुरानी बेडशीट ले सकते हो या फिर पुरानी कुर्ती का भी इसमें यूज कर सकते हो। तो मेरे पास ये मोटा साड़ी टाइप में कपड़ा पड़ा था तो मैंने इसका यूज किया है। दो पार्ट कट करके ले लिए हैं मैंने इसके। अब देखिए राइस बैग को डबल फोल्ड करेंगे और ऊपर से हमको यहाँ पर दो इंच पे मार्किंग कर लेनी है। जस्ट इसके नीचे हमको डेढ़ इंच पे मार्किंग करनी है और इधर की तरफ भी हमको डेढ़ इंच पे मार्किंग कर लेनी है इसमें। और अब इस बॉक्स को हम कट करके निकाल देंगे। अब इसको फैलाकर सीधा करेंगे इस तरीके से राइस बैग को। अब जो कपड़ा हमने कट किया था उसकी सीधी साइड नीचे की तरफ करते हुए इसके ऊपर कुछ इस तरीके से सेट करके रख देंगे। अब राइस बैग को ऊपर की तरफ करेंगे और अब जो है हमको यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद हम देखिए कुछ इस तरीके से इस कपड़े को कट कर देंगे और किनौर तक जाएगी कैंची हमारी, किनौर तक हम कट लगा देंगे। और अब देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा है तो उसको कट करके निकाल देते हैं एक बार। और फिर देखिए जितना कपड़ा है वो सारा हम इस होल में से इस तरीके से दूसरी तरफ निकाल देंगे तो ये कपड़ा हमारा सीधा हो जाएगा इस तरीके से। सिलाई मार्जिन अंदर गया सारा। अब देखिए हम यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे दो पॉइंट की दूरी से, किनौर से दो पॉइंट दूरी पर हमको सिलाई लगानी है ये वाली। उसके बाद इसके चारों तरफ भी हमको सिलाई लगा के इस कपड़े को इसके साथ में अटैच कर लेना है। और फिर देखिए यहाँ पर दो इंच की चौड़ी एक पट्टी लेंगे हम और इसको डबल फोल्ड करके ऊपर की तरफ रखेंगे यहाँ पर और सिलाई से अटैच कर देंगे। उसके बाद हम इसको सीधा करेंगे और एक इसके ऊपर टॉप स्टिच कर देंगे। इसको पलट लेंगे, अंदर की तरफ किनौर की सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। अब देखिए दोनों पार्ट की जो राइस वाली साइड है वो दोनों की मिला के फिर बाहर की तरफ देखिए सीधी साइड एक सिलाई लगाएंगे और इसमें हमको सिर्फ दो पॉइंट सिलाई मार्जिन में दबाना है, आधा इंच नहीं दबाना है। और फिर ये सिलाई लगा देंगे। तीन तरफ हमको ये सिलाई लगानी है इसके ऊपर।
अब जहाँ पर भी आपको एक्स्ट्रा नज़र आए उसको कट कर देंगे। और अब देखिए किनौर को अच्छे से बाहर निकालते हुए हमको जो है इसकी उल्टी साइड बाहर करनी है। अब देखिए हमको यहाँ पर सिलाई लगानी है। अब हमको सिलाई में आधा इंच दबाना है तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी अंदर की तरफ इस तरीके से और बिल्कुल मजबूती आएगी। और आप सब में से बहुत सारे कमेंट आते हैं कि राइस बैग के ऊपर कितने नंबर की सुई जो है आप यूज करते हो, तो सोलह नंबर की सुई आसानी से चल जाती है। फिर देखिए नीचे किनौर के ऊपर हमको ढाई इंच पे मार्किंग करनी है और इधर की तरफ भी हमको ढाई इंच पे मार्किंग करनी है। और इस किनौर को हम कट कर देंगे। अब सेम तरीके से हमको दूसरा किनौर भी कट कर देना है। अब इस किनौर को देखिए इस तरीके से पकड़ेंगे, कपड़ा साथ में आना चाहिए, दोनों तरफ इस तरीके से फैल जाना चाहिए ये। और फिर इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे यहाँ पर। दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे यहाँ पर। किनौर के ऊपर इस तरीके से देखिए हमको छोटी-छोटी कपड़े की स्ट्रिप लगाते हुए हमको फिनिशिंग देनी है, ताकि ये जो भी राइस बैग के धागे हैं वो ना निकले। तो इस तरीके से मैंने दोनों किनौर के ऊपर फिनिशिंग दे दी है। सेम तरीके से दूसरे किनौर के ऊपर भी पट्टी लगाकर फिनिशिंग कर देंगे हम। अब इसको सीधा कर दिया है मैंने, तो देखिए बहुत ही प्यारा सा ये हमारा मार्केट थैला बन करके तैयार हो जाता है, बिल्कुल जीरो कॉस्ट में और बिल्कुल मजबूत बना है ये, आप देख सकते हो। तो कमेंट करके ज़रूर बताना ये फर्स्ट वाला आइडिया आज आपको कैसा लगा है। मैं उम्मीद करती हूँ ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक भी करना, कमेंट भी करना और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ। अब बढ़ते हैं सेकंड आइडिया की तरफ। तो उसके लिए मैंने एक रुमाल ली है छोटी सी सॉफ्ट वाली, साढ़े नौ बाई साढ़े नौ इंच की लंबाई चौड़ाई है। साइड में से जितना भी हार्ड पार्ट है उसको कट करके मैंने निकाल दिया है यहाँ पर। उसके बाद एक शॉपिंग बैग लेंगे हम और उसके ऊपर इस तरीके से रुमाल को रखते हुए जो है सेम साइज के दो पीस कट करके ले लेंगे हम। दोनों पीस के साथ में इस रुमाल को हम अटैच कर देंगे, सिलाई लगा देंगे चारों तरफ इसके। रुमाल का कपड़ा थोड़ा सा स्ट्रेचेबल है तो इसको अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगानी है हमको। अब देखिए इसके ऊपर एक चैन देखिए इस तरीके से उल्टी साइड रखेंगे इसकी ऊपर की तरफ और सीधी साइड नीचे की तरफ रखते हुए अटैच कर देंगे।
डबल सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर ताकि अंदर से धागे बिल्कुल भी रनर के अंदर ना आए। उसके बाद हमको देखिए अंदर की तरफ इस तरीके से दबाते हुए सिलाई मार्जिन को फिर इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। एक्स्ट्रा है थोड़ा सा तो उसको कट करके अंदर फिनिशिंग देंगे। अब इस चैन को दूसरी तरफ लेकर के जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा करके इसको भी अटैच कर देंगे। अब देखिए चैन को ओपन कर लेंगे और फिर इसको टॉप स्टिच कर देंगे। वैसे ही करेंगे जैसे पहले किया था हमने। देखिए मैंने डबल सिलाई लगा दी है इसके ऊपर। और अब देखिए इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। आसानी से लग जाएगी ये सिलाई बिना चैन को बाहर निकाले, मतलब रनर को बाहर ना निकालते हुए भी ये लग जाएगी सिलाई। अब देखिए हमको इस तरीके से एक इंच नीचे की तरफ चैन को रखेंगे सेंटर से और फिर सिलाई लगा देंगे। आप वीडियो में देख पा रहे होगे किस तरीके से मैंने नीचे किया है चैन को। डबल सिलाई लगा दी है मैंने। अब एक्स्ट्रा कोई फिनिशिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब दूसरी तरफ देखिए एक मैंने इस तरीके का मेरे पास इलास्टिक पड़ा था वो ले लिया है और इस तरीके से इसके अंदर डाल दी है। ये लुक बन करके तैयार हो जाएगी। अब हम इसको देखिए अच्छे से किनोर बाहर निकालते हुए सीधा कर लेंगे।
तो ये हमारी बहुत ही प्यारी सी पाउच बन करके तैयार हो जाती है, बिल्कुल ही सॉफ्ट। इसके अंदर मैं अपना कॉस्मेटिक का सामान जो है वो डालूंगी और ट्रेवल के लिए मैं इसको यूज करने वाली हूँ। आप इसको किसी भी तरीके से यूज कर सकते हो, अपने बच्चों के लिए, स्कूल के लिए पेंसिल वगैरह डाल के उसको पेंसिल बॉक्स की तरह इसको यूज कर सकते हो आप, और पाउच की तरह भी यूज कर सकते हो। इस तरीके से आप इसमें अपने जो चेंज पैसे होते हैं पर्स में डालने होते हैं वो भी इसके अंदर डाल सकते हो। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये आइडिया भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा।
अब बढ़ते हैं तीसरे आइडिया की तरफ।
तो देखिए ये मैं कतरन लेकर आई हूँ सबसे पहले, और मैंने तीन इंच की चौड़ाई की सत्ताईस इंच की लंबाई की ये पट्टियाँ कट कर ली हैं और इनको हम देखिए इस प्रकार से मैचिंग के हिसाब से रखेंगे। आप वीडियो में देख सकते हो उसी प्रकार से रखना है हमें। तो मैंने इनको सेट करके रख लिया। अब देखिए एक के ऊपर एक ऐसे रखते जाएंगे और इन सबको हमें क्या करना है, सिलाई से अटैच करना है। तो सिलाई से अटैच करते टाइम भी ध्यान देना है। देखिए सबसे पहले हमने इसके साथ में इसको जोड़ा है, इनको हम फैलाएंगे नहीं, जैसे हमने सेट करके रख रखा उसी हिसाब से उठाते जाएंगे, एक एक और सिलते जाएंगे। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, जिस तरीके से मैंने कलर मैच इसमें सेट कर रखे हैं आपको भी इसी प्रकार से कलर मैच सेट करने हैं।
नहीं तो फिर बाद में आपको दिक्कत होगी अगर आपने सारी पट्टी अलग अलग कलर की ले ली तो। हमें दो एक पट, दो पट्टी एक कलर की चाहिए इसमें, और सिर्फ बीच वाली जो पट्टी है वो हमें अलग कलर की चाहिए सबसे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, नहीं तो बाद में आपके गड़बड़ हो जाएगी डिज़ाइन में। देखिए इस प्रकार से जोड़ते जाएंगे हम, एक के बाद एक एक सारी पट्टियाँ मैंने इस प्रकार से जोड़ ली हैं। शॉर्टकट में बता रही हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो हमारी ये सारी पट्टियाँ हैं जो जुड़ गई हैं। इनको अच्छी फिनिशिंग देने के लिए हमें देखिए इसके ऊपर प्रेस कर लेना है। प्रेस से ये सारी अच्छे से बैठ जाएंगी। सिलाई जो है वो सिलाई मार्जिन जो है सबका मैंने एक तरफ किया है नीचे से, और अच्छे से टाँकों के ऊपर हम प्रेस कर लेंगे। मैंने प्रेस कर ली। अब देखिए यहाँ पर तीन इंच पे हम कॉर्नर पे निशान लगाएंगे और लंबे में लगा देंगे इस निशान को। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब देखिए हम क्या करेंगे, एक पट्टी को तो कट कर लेंगे नाप करके, और फिर हमें इस पट्टी को पलटेंगे और फिर इसी के नाप से हम सारी पट्टियाँ कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं इसी के नाप से एक एक करके। इससे आपको बार बार मार्किंग नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए सारी कट करने के बाद हमें इनको कुछ इस प्रकार से डिजाइन से रखना है। नीचे से एक बॉक्स छोड़ते जाएंगे और एक बॉक्स छोड़कर हम इनको क्रॉस में इस प्रकार रखते जाएंगे सबको। ये देखिए सारी पट्टी मैंने कुछ इस प्रकार से क्रॉस में रख ली है। अब हमें क्या करना है, इनको सबको आपस में अटैच कर लेना है सिलाई से। बीच में सिलाई लगाएंगे और सबको अटैच कर लेंगे, इस प्रकार से रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो सारी पट्टियाँ हमें इसी प्रकार से जोड़ लेनी है। ये देखिए मैंने जोड़ ली है और जोड़ने के बाद मैंने एक बार प्रेस कर ली। अब इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और जो पीस हमारा कट के निकला है आगे उसको यहाँ लेकर आएंगे यूं का यूं, और यहाँ पर हमें इसको जोड़ना है। तो देखिए अगर आप अलग-अलग कलर की पट्टियाँ लेते तो उससे क्या होता, आपके यहाँ पर आकर दिक्कत हो जाती। तो इसीलिए आपको दो पट्टी सेम कलर की लेनी है। इस तरीके से हमें छह पट्टियाँ जो है सेम, जो है दो दो पट्टी सेम कलर की लेते हुए लेनी है और सातवीं पट्टी जो है हमें वो अलग कलर की लेनी है बीच वाली। इस चीज़ का ध्यान रखना बस आप, फिर आपकी डिज़ाइन जो है परफेक्ट बनेगी। और साइड में से एक्स्ट्रा कॉर्नर कट करके निकाल देंगे। अब देखिए मैंने कट्टा लिया है जिसकी चौड़ाई है उन्नीस इंच की और लंबाई है सत्ताईस इंच की। इसके ऊपर मैंने बेडशीट को रख लिया। बेडशीट आप डबल रखना इस पर।
और फिर इसको देखिए सेंटर में लंबाई की साइड सेंटर निकालेंगे हम इसका। यहाँ पर कट लगा लेंगे छोटे छोटे और अब सेंटर से सेंटर मिलाएँगे हम मेन फैब्रिक का। जो इसका बीच वाला येलो का कॉर्नर है, ये इसका सेंटर है। तो सेंटर से सेंटर मिलाएँगे, इसको ऐसे रखेंगे। अब देखिए इसको अटैच करने का जो तरीका है वो बिल्कुल थोड़ा सा अलग रहेगा। हम इसको ऐसे पलटेंगे और जो पहले से सिलाई लगा रखी हमने, उसके ऊपर सिलाई लगाएँगे। ऐसे खिसकाते जाएँगे और इनके ऊपर हम ऐसे सिलाई लगाते जाएँगे। ऊपर से हमें सिलाई नहीं लगानी है इसके ऊपर, गुम सिलाई से हमें इसको अटैच करना है। मशीन के ऊपर भी मैं आपको समझा दूँगी तो आपको ईजी रहेगा। ये देखिए हम जैसा सेट था वैसे के वैसे मैंने यहाँ पर इसको पकड़ लिया है, एकदम टाइट करके। खिसकना नहीं चाहिए उधर उधर, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी फिर। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब सेकंड वाला जो है पार्ट उसमें इजी रहेगा, उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी, वो अपने आप सेट हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखना कि सलवट नहीं आनी चाहिए, एकदम फिनिशिंग के साथ हाथ से फैलाते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगाना है, नीचे सलवट नहीं आनी चाहिए। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हम जमा लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल आसान तरीका है इसको बनाने का और ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा बनकर इसका लुक आएगा। मुझे तो अच्छा लगा, आप कमेंट में ज़रूर बताना। जब ये पूरा फाइनल बन जाए उसके बाद देखकर फिर आप कमेंट करना कि आपको कैसा लगा। तो देखिए एक एक करके हम सारी सिलाइयों के ऊपर इसी प्रकार से सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर। सारी सिलाइयाँ इसकी लग गई हैं। अब जो साइड में जो जिस कलर का कपड़ा है हमारा, उसी कलर की हमें जो है पट्टियाँ कट करके लेनी है दो, सेम कलर की। तो देखिए मैंने ले ली है सेम कलर की दो पट्टी। लास्ट में जितना हमारा कपड़ा बच रहा है इतनी चौड़ाई लेनी है, लंबाई इसके बरोबर लेनी है। इसको यहाँ पर पलटेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। लास्ट में जितना फैब्रिक बच रहा है हमारा नीचे कट्टे का और उसका, उसको कवर करना है। यहाँ सिलाइयाँ लग गई हैं। अब इसको पलट लेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे इसके, ताकि इधर उधर नहीं खिसकेगा। बाद में हमें इसके ऊपर जो है फिनिशिंग देनी है। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक पट्टी ली, इसको यहाँ पर अटैच करेंगे और इसकी चौड़ाई रहेगी तीन इंच की। अब दूसरी साइड भी एक पट्टी को रखेंगे, इसकी भी चौड़ाई तीन इंच की है। सारी पट्टियों की अब आगे जो है इसमें लगेंगी वो तीन इंच की चौड़ाई की रहेंगी। अब इसको पलट लेंगे सीधी साइड और यहाँ पर हमें देखिए इसको ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगानी है। बाहर की साइड एक इंच की चौड़ाई की हमें ये पट्टी तैयार करनी है, बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अंदर फोल्ड कर देंगे। साइड वाली दोनों पाइपिंग हमें इसी प्रकार से बनानी है। तो देखिए मैंने बना दी है।
अब हम इसको इस साइड से फिनिशिंग देना है तो इसको पलट लेंगे। इसे इस साइड थोड़ा सा अलग तरीके से देना फिनिशिंग। देखिए यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेके अंदर की साइड हमें फोल्ड करना है। अब इसके ऊपर आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए हमें सिलाई लगाना है। लास्ट में देखिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और इसको भी देखिए अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और फिर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब जब हम इसको सीधा करेंगे तो कॉर्नर के ऊपर ऑटोमेटिक सिलाई फिनिशिंग आ जाएगी और आपको दिक्कत नहीं होगी। बहुत आसान तरीका है कॉर्नर पर फिनिशिंग देने का। अब इसको फोल्ड करेंगे अंदर की साइड और यहाँ पर कॉर्नर से हम सिलाई देना इसको शुरू करेंगे और पूरा लंबे में हम इसको सील लेंगे। कॉर्नर पर फिनिशिंग देने का ये बहुत ही आसान सा और सिंपल सा तरीका है और बहुत अच्छी इससे फिनिशिंग आती है, तो आप इसी को यूज करके देखना। ये देखिए फिनिशिंग के साथ हमारी ये कॉर्नर बनकर इसकी तैयार हो गई है। अब हमें सेम तरीके से दूसरी साइड भी फिनिशिंग देनी है। इसमें इसको पलटेंगे, इसके ऊपर पट्टी रखेंगे तीन इंच चौड़ी और एक्स्ट्रा कट करेंगे हमें एक इंच ऊपर से एक इंच नीचे से और इसको इस प्रकार से फोल्ड करते हुए इसको सील लेंगे और पलट कर इसको फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर भी सिलाई लगा देंगे, जैसे हमने पहले वाली की है सेम तरीके से इसको भी वैसे ही करना है। तो फ्रेंड्स ये फाइनल लुक है। आप इसको गद्दे की तरह बनाओ तो नीचे आपको कट्टा यूज नहीं करना, सिर्फ बेडशीट यूज करना है। बीच में आप इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा डाल सकते हो। देखिए इसके किनौर के ऊपर कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। उल्टी साइड भी देखिए बिल्कुल इक्वल बनकर तैयार हुआ है। आप इसको गद्दे की तरह, मैट की तरह, टेबल मैट भी इसको यूज कर सकते हो। देखिए कितना अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो गया है। आप ज़रूर बताना कमेंट में आपको ये कैसा लगा मेरा आइडिया। और सारा मैंने वेस्ट मटेरियल से बनाया है। आप इसको पुराने कपड़ों से बना सकते हो, अगर आपके पास कतरन पड़ी है तो कतरन से बना सकते हो।
तो आप भी जो है किसी भी कपड़े को, किसी भी कतरन को वेस्ट ना समझिए, उसको स्टोर करके रख दीजिए और जैसे ही कोई आपको ऐसा आइडिया मिले तो आप इस तरीके से उसका रीयूज कर सकते हो। तो अब बढ़ते हैं फोर्थ आइडिया की तरफ, यानी चौथे आइडिया की तरफ बढ़ते हैं। तो उसके लिए भी देखिए मैंने इस तरीके के छोटे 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 कतरन ले लिए हैं। आ, कुछ इसमें मैंने देखिए पीलो का कवर है, पुराने कपड़े हैं, वो सारे मैंने इसके अंदर यूज किए हैं। कट करके निकाल लेंगे इस तरीके से छोटे छोटे पीस। और हर एक पीस की लंबाई चौड़ाई पाँच बाय पाँच इंच की रखनी है। इस तरीके से हमको जो है पीस कट करके निकालने हैं इसमें से। तो इस तरीके से देखिए इतने सारे पीस मैंने कट करके निकाल दिए हैं और चौड़ाई में चार पीस रखे हैं। और अब देखिए सबसे पहले चौड़ाई में ही इनको इस तरीके से अटैच करेंगे, एक के ऊपर एक रखते जाएंगे इस तरीके से और सील करके अटैच करते जाएंगे। सारे पीस मैंने इसी तरीके से अटैच कर लिए हैं। अब देखिए लंबी लंबी पट्टियाँ ऐसे आ गई है बन करके। अब इनको इस तरीके से हमको सीलने हैं। इस साइड सबको आपस में अटैच कर लेना है। और अब देखिए एक राइस बैग कट करके लिया है मैंने और उसके ऊपर एक कोई भी आप बेडशीट का कपड़ा रख दीजिए और उसके ऊपर इस कपड़े को रखेंगे। देखिए उल्टी साइड ऊपर की है मैंने इस कपड़े की अभी।
और अब देखिए यहाँ पर मैंने दो इंच चौड़ी एक पट्टी ली है और इस पट्टी को मैंने यहाँ पर रख दिया। सिलाई मार्जिन को अंदर की तरफ निकाल कर देखिए यहाँ पर रखेंगे। ये जो सिलाई मार्जिन है इसको अंदर की तरफ ही रखेंगे, सिलाई के नीचे नहीं दबना चाहिए, लेकिन मशीन की तरफ आना चाहिए सिलाई मार्जिन। और डबल फोल्ड करके रखी है ये वाली पट्टी मैंने। अब देखिए सिलाई मार्जिन को दबाएंगे इसके नीचे। इस तरीके से हमको जो है, इस तरीके से सारी लंबी लंबी पट्टियाँ मैंने अटैच कर दी हैं। अब इस तरफ हमको, इस लंबाई में हमको ऐसे ही पट्टियाँ अटैच कर लेनी है। देखिए इस तरीके से। तो ये छोटे छोटे स्क्वायर बन करके तैयार हो गए हैं, स्क्वायर का डिज़ाइन बन गया है। अब लास्ट किनौर के ऊपर देखिए हमको क्या करना है, इसको उल्टी साइड इसके ऊपर करेंगे। और अब जो है इसके ऊपर ढाई इंच चौड़ी पट्टी डबल फोल्ड करके फिर रखेंगे इस तरीके से, और इसको अंदर की तरफ अब यूँ पलटेंगे और इसके ऊपर अब किनौर की सिलाई लगा देंगे। ये सेम प्रोसेस हमको दूसरी साइड भी करना है। और देखिए इधर की तरफ इस तरीके से करेंगे हम, इसके ऊपर भी किनौर की सिलाई लगा देंगे। तो चारों तरफ हमको इसी तरीके से फिनिशिंग कर लेनी है। इसके ऊपर हमें लास्ट में देखिए मैं एक इंच अंदर फोल्ड करती हूँ, फिर वो इस तरीके से बाहर निकालती हूँ और फिर सिलाई लगाती हूँ। तो फिनिशिंग किनौर के ऊपर अच्छी आती है। तो ये हमारा प्यारा सा डोरमेट बन करके तैयार हो जाता है वेस्ट पड़ी चीज़ों से। आ, वेस्ट पड़ी कतरन या फिर वेस्ट पड़े छोटे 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 बच्चों के जो पुराने कपड़े होते हैं वो सारे आप इसमें यूज कर सकते हो। नीचे की तरफ देख सकते हो इसके अंदर फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। और एक कमेंट और आता है जब मैं नीचे राइस बैग लगाती हूँ तो कि ये फिसलेगा, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये फिसलेगा तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ ग्लूगन से थोड़ी सी ग्लू डाल दीजिए तो आपका पायदान कभी नहीं फिसलेगा। तो अब बढ़ते हैं हम फिफ्थ आइडिया की तरफ, यानी कि पांचवें आइडिया की तरफ।
देखिए सलवार के अंदर क्या परेशानी होती है, आप देख सकते हैं इस सलवार के अंदर ये पोछे बना रखे हैं और यहाँ पर कितना कपड़ा इकट्ठा हो रहा है यहाँ पर देखिए, और ये कितना झोल आ रहा है सलवार के अंदर। ये देखिए इस प्रकार से आप सोचते हैं कि सलवार हमारी हैवी लगेगी, पर आपकी सलवार ये सिलाई अगर आप ऐसे लगाते हैं तो आपकी सलवार हैवी नहीं लगेगी और ज्यादा झोल मारेगी यहाँ से। तो मैं आपको बताऊंगी कि ये सिलाई आप किस प्रकार से लगाएं। और देखिए ये सिलाई जब आप लगाएंगे तो आप एक बार इसको खींच के देखिए, ये सिलाई आपकी पक्का टूटेगी।
ये सिलाई। तो इस सिलाई की ट्रिक भी मैं आपको बताऊंगी कि ये सिलाई आप कैसे लगा सकते हैं कि ये सिलाई हमारी एक ही सिलाई में ऐसी लग जाए कि बिल्कुल भी ना टूटे। और इस सिलाई को हम किस प्रकार से लगाए, ये देखिए ये टूट रही है, ये देखिए आवाज आ रही है, तो ये ऐसे टूटती है खींचने से। तो मैं आपको आज प्रॉपर तरीका बताऊंगी कि आपकी ये सिलाई नहीं टूटेगी इस प्रकार से। तो देखिए जब आप ये सिलाई लगाते हैं यहाँ पर, तो आप यहाँ से सिलाई को शुरू करेंगे, जो आपका निशान है जितने आपकी चौड़ाई चाहिए, और आप इस सिलाई को ऐसे लेकर आएंगे। और फिर आपके पास अगर इधर एक्स्ट्रा ज्यादा कपड़ा है तो आप क्या करेंगे, इस सिलाई को ऐसे ले जाएंगे, ऐसे इधर से। इससे आपके, आप सोचते हो कि हमारी सलवार ऐसे हैवी बन जाएगी, लेकिन आपकी सलवार इससे हैवी नहीं बनती है। आपकी सलवार सलवट जो ऊपर चुन्नट आती है उससे हैवी बनती है। यहाँ से आपकी सलवार का लुक बिगड़ जाएगा और झोल मारेगी आपकी सलवार। जब आप चलोगे तो अलग से झोल मारेगी। आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको क्या करना है, देखिए जो आपकी चौड़ाई आपको यहाँ पर चाहिए उस चौड़ाई पे आप निशान लगा लीजिए। और उसके बाद आपको, जैसे कि मुझे ये जहां चौड़ाई चाहिए थी, मुझे साढ़े सात इंच चाहिए, तो मैंने यहाँ साढ़े सात इंच पे निशान लगा लिया। अब हम इंची टेप को ऐसे सीधा सीधा रखेंगे, ऐसे। ये देखिए ये कितना टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा आ रहा है हमारा इधर, ये देखिए। अगर मैंने अपनी मर्जी से सिलाई लगा दी तो ये देखिए ये सिलाई किधर आ रही है। तो हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल ऐसे सीधा कर लेना है मार्क करके, ठीक है। और फिर हमें यहां से सिलाई शुरू करनी है। आप अपनी सलवार को ऐसे नीचे डाल दीजिए मशीन से, यहाँ से, और उंगलियों से ऐसे प्रेशर देना है और अंगूठे से ऐसे प्रेशर देना है, ठीक है, ऐसे। और पीछे से ऐसे हल्की सी खींचनी है सलवार। तो इससे क्या होगा, यहाँ से जितना आपका कपड़ा स्ट्रेचेबल है वो स्ट्रेच, वो साथ के साथ खिंचता जाएगा और उस पर सिलाई लगती जाएगी। तो सिलाई भी जैसे आपका कपड़ा है जितनी शेप में खिंच रहा है उतनी शेप में आपकी सिलाई लग जाएगी, तो ये सिलाई नहीं टूटेगी। देखिए इस प्रकार से ऐसे करके सिलाई लगानी है आपको। अब देखिए मैं खींच के दिखाती हूँ, बिल्कुल भी कहीं से नहीं टूटी है सिलाई हमारी। देखिए दूसरी साइड से आपको दिख रही हो तो कहीं से भी, ये देखिए कितना भी खींचो ये सिलाई नहीं टूट रही है। लेकिन आप ऐसे बिना खींचे आप डायरेक्ट सिलाई लगा के देखिए, पक्का टूटेगी आपकी सिलाई। ये सिलाई लगने के बाद हम दूसरे पोचे के ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दूसरे पोचे को हम ऐसे नाप लेंगे मिला के, और देखिए ऐसे निशान लगा लेंगे ये वाला, और ये जो निशान है इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और इधर से मिलाएंगे और ऐसे निशान लगा देंगे यहां पर इस प्रकार से, और फिर इसको सीधा करेंगे और इंची टेप को यहाँ से ऐसे रख के ये ये ऐसे सीधी सीधी लेकर जाएँगे ऐसे, ठीक है। दूसरी साइड का हमारा सिल चुका है पोचा, बीच सेंटर तक हमने सिलाई ला के रख दी। अब हमें ये सिलाई यहाँ से शुरू करनी है और बीच सेंटर में जाके मिला देनी है, ठीक है। तो, तो देखिए मैंने सलवार का पोछा बना के इसको इस प्रकार सीधी कर ली है। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ अब आपको। यहाँ से देखिए कोई भी झोल नहीं आ रहा है, कोई भी खिंचाव नहीं आ रहा है, कोई भी सलवट नहीं बन रही है यहाँ पे। एकदम बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये हमारी सलवार की सिलाई लग चुकी है। देखिए इसको ऐसे खींचेंगे तब कोई आपको आवाज नहीं आ रही होगी टूटने की, क्योंकि धागा टूट ही नहीं रहा है। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितनी हेल्पफुल रही वीडियो आपके लिए।
बढ़ते हैं सिक्स आइडिया की तरफ, यानी कि छठा आइडिया जो है उसमें छोटे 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 पीस लिए हैं मैंने कतरन के और बीच में फोम सीट लगाई है। और फिर देखिए मैं यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगा रही हूँ इसके ऊपर। मैं आपको मेज़रमेंट भी बताऊंगी लंबाई चौड़ाई कितनी ली है। और फिर देखिए बीच में से दोनों किनार की तरफ से इस तरीके से सिलाई लगाएंगे हम इसके ऊपर। और फिर देखिए डेढ़ इंच की दूरी से फिर से किनार की तरफ से ऐसे सिलाई लगाएंगे तो ये डिज़ाइन बन जाएगी इसके ऊपर। बीच में फोम सीट का टुकड़ा लगाया है। साढ़े चार बाई साढ़े चार इंच का ये पीस लिया है मैंने। अब देखिए इस तरीके से दो दो कलर ले लिए, दो दो पीस ले लिए हैं एक कलर से। अब इसके ऊपर इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से सिलाई से अटैच कर देंगे, इसको सीधा करेंगे, फिर ब्लू कलर मतलब तीनों में से एक एक कलर उठाएंगे और ऐसे अटैच कर लेंगे। अब देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे और बीच सेंटर में से सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। अब एक शॉपिंग बैग लेंगे, इसको सीधा करेंगे और सेम साइज का कट कर लेंगे। ये देखिए अब एक छोटा पीस लेंगे, इसके ऊपर हम चैन रख देंगे इस तरीके से। ये छोटा पीस है, इसकी चौड़ाई तो है छः इंच की और लंबाई आठ इंच की है। टॉप स्टिच कर देंगे चैन को, रनर डाल देंगे यहाँ पर। अब जो देखिए राइस यो शॉपिंग बैग जो हमने कट किया है उसके ऊपर देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे, ऊपर से एक इंच छोड़ते हुए और सेंटर से सेंटर मिलाते हुए, और फिर देखिए इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करके फिर इसके ऊपर फिर से सिलाई लगा देंगे तो ये अंदर की साइड एक पॉकेट बन करके तैयार हो जाने वाली है। अब देखिए इसको इस तरीके से पॉकेट को नीचे की तरफ करते हुए इस शॉपिंग बैग को हम इस पार्ट के साथ में इस तरीके से अटैच कर देंगे सिलाई के साथ। तो हमको इस तरीके से दो पार्ट रेडी कर लेने हैं, मतलब हमारे पास ये दो पार्ट रहेंगे। अब देखिए एक तनी की लंबाई जो है वो मैंने रखी है बीस इंच की और चौड़ाई है वो एक इंच की है। बीच वाला एक बॉक्स छोड़कर फिर हम यहाँ पर रखेंगे तनी को, बीच वाला बॉक्स छोड़ देंगे और फिर रखकर इस तरीके से हम सिलाई से अटैच कर देंगे। अब दूसरा जो पार्ट मैंने रेडी किया वो प्लेन है पूरा और इस तरीके से देखिए मार्किंग कर लेंगे, दूसरी तनी को अटैच कर देंगे।
आप चाहो तो दूसरा पार्ट भी सेम तरीके से छोटे छोटे पीस से अटैच करके बना सकते हो। फिर इसके ऊपर चैन देखिए उल्टी रखेंगे यहाँ पर हम और सिलाई से अटैच कर देंगे। फिर देखिए इसको टॉप स्टिच करेंगे चैन को। तो मैं अंदर की तरफ सिलाई से सिलाई लगा रही हूँ तो ताकि अच्छे से जो सिलाई मार्जिन है वो दब जाए सिलाई में। आप इसको देखिए हम इस तरीके से रखेंगे दूसरे पार्ट के ऊपर ताकि चैन जो है वो दूसरे पार्ट के ऊपर भी अटैच हो जाए। टॉप स्टिच कर देंगे इसको। अब इस तरीके से देखिए इसके साइड में सिलाई लगाएंगे, नीचे की तरफ सिलाई नहीं लगानी है, सिर्फ साइड में सिलाई लगानी है हमको। और ये सिलाई हमको दोनों तरफ लगा देनी है इसमें। और फिर देखिए इसको फिनिशिंग करने के लिए हमको एक कपड़ा लेना, डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेनी है और उसको इस तरीके से इसके साथ में अटैच कर देंगे। और इसको बाहर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम जो इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे तो ये फिनिशिंग अच्छी हो जाएगी अंदर की तरफ। दूसरी साइड भी सेम तरीके से देखिए। अब नीचे की यहाँ से चौड़ाई है इसकी साढ़े बारह इंच की, तो हमको क्या करना है, दस बाई तीन इंच का एक पीस कट करके लेना है। फोम शीट के साथ में रेडी कर रखा है। सेंटर पार्ट निकालेंगे लंबाई में से और इस सेंटर पार्ट से इस सिलाई का सेंटर पार्ट इस तरीके से मिलाते हुए जो है हम इसको नीचे की तरफ से अटैच कर देंगे। तो इसका बहुत ही प्यारा बेस बन करके तैयार होने वाला है नीचे वाला। और फिर देखिए फिनिशिंग कर देंगे पाइपिंग से इस तरीके से। अब चैन से मैं ओपन करके दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक आपको। तो छोटे छोटे कतरन का यूज किया, इस चीज़ को याद रखना। और फिर देखिए, लेकिन देखिए कितना प्यारा हमारा हैंड पर्स बन करके तैयार हो जाता है। अब एक छोटा सा पीस और मैंने रेडी कर लिया है इस तरीके से। यहाँ से है ये दस इंच, यहाँ से है ये बारह इंच। अब जिधर की साइड दस इंच है उधर की तरफ से देखिए एक चैन रखेंगे और ये हमारा सिक्स्थ आइडिया है, ठीक है, छठा आइडिया हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये। अब देखिए इस चैन को दूसरी तरफ इस तरीके से अटैच करेंगे, एक्स्ट्रा है तो कट कर देंगे साइड में से और इसको ओपन कर देंगे यहाँ से और टॉप स्टिच करेंगे दूसरी साइड। अब हम इसके अंदर रनर डालेंगे। तो देखिए पहले तार निकालेंगे बाहर चैन का और इसके अंदर तार को ऐसे डालेंगे, दूसरे तार को ऐसे डालेंगे। अब पीछे से तार पकड़ लेंगे और फिर इस तरीके से चैन को आगे की तरफ लेकर के जाएंगे तो आसानी से डल जाएगी। फिर देखिए इसको उल्टी साइड बाहर करेंगे इसके हम और फिर से देखिए एक इंच चैन को नीचे की तरफ करेंगे साइड से और सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ भी सेम तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारे पास छोटा सा पीस बच गया था कपड़े का, तो मैंने इसको वेस्ट नहीं किया।
तो देखिए, अगर आपके पास रुमाल नहीं है तो इस तरीके से आप कपड़े का यूज कर सकते हो। मैंने इसके अंदर फोम सीट डाली है और ये हमारी बहुत ही प्यारी पाउच बन करके तैयार हो जाती है। ट्रैवल के लिए छोटी-छोटी चीज़ें आप डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। मैं तो छोटी-छोटी चीज़ें डाल के ऐसे पर्स के अंदर इसको डाल लूँगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा आइडिया आपको अच्छा लगा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.